नमस्ते, आज का निबंध है कोविड 19 यानी कोरोना वायरस। लेकिन निबंध शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं निबंध कोविड 19। कोविड 19 एक प्राणघातक रोग है। यह चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ और पूरे विश्व में फैल गया है। यह विकराल रूप धारण कर चुका है। सभी देश इस वायरस की चपेट में है। यह एक वायरस से होने वाला रोग है। आज यह महामारी का रूप ले चुका है और सारे संसार में तबाही मचा रहा है। इसके शुरुआती लक्षण खांसी जुकाम है, जो आगे चलकर विकराल रूप धारण कर लेते हैं। यह रोगी के श्वसन तंत्र को बुरी तरह प्रभावित करती है। इसके प्रभाव 4 से 14 दिन में नजर आते हैं। कोरोना कोई नई बीमारी नहीं है। इसकी उत्पत्ति सबसे पहले 1930 में एक मुर्गी में हुई थी। 1940 तक कई अन्य जानवर भी इससे ग्रस्त हो गए। सन 1960 में एक व्यक्ति में इसके लक्षण पाए गए। उसे सर्दी की शिकायत थी। यह एक संक्रामक रोग है जो एक दूसरे में तेजी से फैलता है। एक संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने वाला हर व्यक्ति इसका वाहक हो जाता है और आगे उनसे अन्य लोगों में यह फैलता है। इसलिए इससे बचाव में ही समझदारी है। बाहर से आने के बाद साबुन से अपने हाथों को अच्छी तरह धोएं, करीब 20 से 30 सेकंड तक। अपने हाथों से अपने नाक, मुंह व आंखों को न छुएं। संक्रमित व्यक्ति को अलग रूम में रखें। लोगों को आपस में दूरी बनाए रखनी चाहिए। कम से कम 5 से 6 फीट की दूरी से बात करें। यदि जरूरी नहीं है तो बाहर न जाएं, घर पर रहें। सार्वजनिक स्थानों पर जाने से बचें। पार्क, मॉल्स, सांस्कृतिक समारोह में ना जाएं। सदैव मास्क पहनकर बाहर जाएं। यदि आप संक्रमित हो गए हैं तो अपने आप को घर के सदस्यों से अलग कर लें और नज़दीकी अस्पताल में सूचित करें। यह एक जानलेवा रोग है। इसका अभी तक कोई भी उपचार संभव नहीं हो पाया है। एक दूसरे से दूरी बनाना ही इससे एकमात्र बचने का उपाय है।
हमारी यदि प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत है तो हम खुद ही इससे बेहतर तरीके से लड़ सकते हैं। जो लोग इसके संक्रमण से ठीक हो गए हैं, वे अपने अंदर इससे लड़ने को प्रतिरक्षा प्रणाली विकसित कर चुके हैं। वे लोग अन्य लोगों को भी अपना प्लाज्मा दे सकते हैं और किसी और संक्रमित व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। इसलिए अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें, अपनी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करें। जो कुछ भी बचाव के निर्देश दिए गए हैं उनका सख्ती से पालन करें। कोरोना से अब तक पूरे विश्व में लाखों लोग प्रभावित हो चुके हैं, हजारों जानें भी जा चुकी है। कुछ देश जैसे इटली, यूएस, इंग्लैंड इसके चपेट में बुरी तरह आ चुके हैं। वहाँ रोज 500 से अधिक जानें जा रही हैं। सारे विश्व की अर्थव्यवस्था इसके कारण हिल गई है। अभी तक इसके लिए कोई भी दवा नहीं बनी है। जितने केस अब तक आ चुके हैं उनमें से 25% के लगभग लोग ठीक भी हो चुके हैं। इससे बचाव ही एकमात्र उपाय है। दिए गए निर्देशों का पालन करना ही हमारा कर्तव्य है। हमारा जीवन अत्यंत जरूरी है, इसलिए अपनी रक्षा करें और दूसरों की भी रक्षा करें। धन्यवाद। आशा है कि आपको निबंध अच्छा लगा होगा। अगर आपको निबंध अच्छा लगा तो कमेंट करके अवश्य बताइए। अगर आपको निबंध अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।